जय महाकाली मित्रों। मित्रों, अब देखो माता रानी के भगत ऐसे ऐसे होते हैं जो इतने सुंदर प्रसन्न भी कर लेते हैं कभी कभी कि गुरुजी हम माता वैष्णो देवी जाना चाहते हैं, प्लान बनाते हैं, बहुत ज़्यादा जाने का मन करता है। माता रानी के प्रति हमारी निष्ठा, हमारा भाव बहुत ज़्यादा है। हम दिल ही दिल से बहुत ज़्यादा रोते हैं कि हे माँ, हमने ऐसे कौन से पाप करे हैं जिसके कारण आप हमें वैष्णो देवी माता नहीं बुला रहे। और इतने अच्छे प्रश्न जो व्यक्ति करता है उसके प्रश्न पढ़ते हुए आंख नम भी हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा दिल भाव से भर जाता है कि ऐसे व्यक्ति जो तंत्र मंत्र से बहुत ज़्यादा दूर हैं और वो अपनी माता रानी वैष्णो देवी को बुला रहे हैं या माता रानी उन्हें नहीं बुला रही। और वो फिर किसी भगत से आके अगर ऐसे प्रश्न करेंगे कि गुरुजी माता वैष्णो देवी हमें नहीं बुला रही, इसका कोई उपाय बताइए कि माता रानी प्रसन्न हो जाए और हमें अपने आप बुला ले। ठीक है ना, क्योंकि आप सबने सुना होगा, यही सत्य है कि माता रानी के आदेश के बिना आप जा ही नहीं सकते माता वैष्णो देवी। ये सत्य भी है। वहाँ पे शक्ति कुछ इस प्रकार ही काम करती है, शक्ति काम नहीं करती, वहाँ पे ममता काम करती है। ठीक है ना। तो आज मैं आपको वैसे इस वीडियो में कुछ कर्म ऐसे बता दूंगा और एक मंत्र जप आपको बता दूंगा जिसे करके आपको जो है माता वैष्णो देवी तुरंत ही अपने पास बुला लेगी, खींच लेगी। चलो वीडियो पे चलते हैं। करना क्या है आपको, ये कर्म, ये पूजा विधि जो है आप अपने घर के मंदिर में कर सकते हैं। करना बहुत ही ज़्यादा आसान है, इसमें कोई नियम पालन की आवश्यकता नहीं है। बस आपका मुख जो है पूर्व, उत्तर, दक्षिण, इन तीनों दिशा में से किसी भी एक तरफ होना चाहिए, पश्चिम दिशा नहीं होनी चाहिए, बस ये याद रखना आप। आपके घर के मंदिर अगर पूर्व दिशा की तरफ है, दक्षिण की तरफ है, उत्तर की तरफ है, तो उस तरफ आप मुंह कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन पश्चिम दिशा की तरफ आपका मुख नहीं होना चाहिए, ठीक है। इस बात का आप ध्यान रखना बहुत ज़्यादा। जिस भी इष्ट देवी देवता की आप सेवा करते हैं, पूजा पाठ करते हैं अपने घर के मंदिर में, जिसकी जोत जलाते हो आप, उनकी जोत तो जलेगी ही जलेगी, लेकिन माता वैष्णो देवी के नाम से आपको देसी घी में एक जोत जलानी है अलग से, उसी मंदिर में जहाँ पे आप अपने इष्ट देवता की जोत जलाते हैं, वहीं पे थोड़ा साइड में करके जला लेना बेशक, या अपने थोड़ी पास रख लेना, उसी मंदिर में जलेगी। और वहाँ पे अपने इष्ट देवता से, अपनी कुलदेवी माता से, अपने पितरों से सबसे आशीर्वाद लेना है कि सफलता का आशीर्वाद दो मेरे को, माता वैष्णो देवी के दर्शन करके आने हैं, सफलता का आशीर्वाद दो आप सभी मेरे को। ऐसी प्रार्थना करनी है आपको अपने पितरों से, कुल देवी से और इष्ट देवी देवता से। उसके बाद आपको ग्यारह बार मंत्र जप करना है भगवान गणेश का। उसके बाद ग्यारह गुरु मंत्र जप कर सकते हैं। अगर एक एक माला नहीं कर सकते हो तो एक माला कर सकते हो तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। लेकिन कोई व्यक्ति अगर एक माला नहीं कर सकता तो वो ग्यारह ग्यारह मंत्र जप कर सकता है। उसके बाद जो मैं मूल मंत्र दूंगा इसमें माता वैष्णो देवी का, उसको एक माला मंत्र जप करना है आपको। मैं मूल मंत्र वीडियो में लिखित रूप में भी दे दूंगा और आपको बोल के भी बता दूंगा। और ये जो पूजा पाठ है, विधि है, ये आपको सुबह दस बजे से पहले पहले करनी है, एक टाइम दिन में, लगातार तीस दिन करना है ये आपको। तीस दिन के अंदर अंदर आपका बुलावा आ जाएगा, आपके पास खुद इंतजाम करवा देगी माता रानी पैसों का। अगर पैसों की परेशानी के वजह वजह से आप नहीं जा पा रहे या कोई भी बड़ी से बड़ी समस्या है जिसके कारण आप माता वैष्णो देवी के दर्शन नहीं करने जा पा रहे, तो माता रानी अपने आप उस परेशानी को दूर कर देगी और आपको बुला लेगी। आपके पास अपने आप सारे साधन बन जाएंगे वहां जाने के, ठीक है ना। आप करके देखेंगे तो आप खुद कहेंगे कि हाँ गुरुजी आपने बताया, अरे हमने करा है, हम जाके आए हैं, माता वैष्णो देवी के दर्शन करके आए हैं इस विधि से, हम भी नहीं जा पा रहे थे इसलिए आपको बता रहे हैं, ठीक है ना। जब आप ये माता वैष्णो देवी की जोत जला देंगे और माता वैष्णो देवी का एक माला का मंत्र जप कर लेंगे, इसके बाद आपको संध्या के टाइम एक रोटी घर में, पहल की जो रोटी होती है, अपने घर में सदस्य जो मम्मी बनाती हैं आपकी खाना, आपकी माता बनाती हैं खाना, या आपके घर में कोई भी व्यक्ति जो गृहिणी है वो बनाती है खाना, तो उनसे बोल देना कि एक रोटी जो है माता वैष्णो देवी के नाम की निकाल दो, ठीक है ना। एक रोटी में देसी घी लगा के आपको वो रोटी जो है गाय को दे के आनी है और वहाँ पे प्रार्थना करनी है माता वैष्णो देवी से कि माता वैष्णो देवी मुझे बुला ले अपने दरबार में, मेरे परिवार को बुला ले अपने दरबार में। उसके बाद एक बिस्कुट का पैकेट लेना है आपको, बिस्कुट का पैकेट पार्ले जी ले लेना आप, क्योंकि कुत्ते वो खाते हैं। एक बिस्कुट का पैकेट रेगुलर कुत्तों को खिलाओ और वहाँ पे प्रार्थना करो, हे भैरव बाबा मेरे को माता रानी के दर्शन के लिए आना है, कृपा करो मुझे बुला लो। ऐसी प्रार्थना करनी है आपको। इसमें आपको कोई भी नियम पालन की आवश्यकता नहीं है।
बस जब भी आप पूजा पाठ करने बैठोगे सुबह के टाइम तो आपको स्नान करके ही बैठना है और बाकी इसमें कोई भी आपको नियम पालन करने की आवश्यकता नहीं है, संकल्प लेने की आवश्यकता नहीं है और तिलक, फूल माला कुछ भी आपको करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आपका दिल चाहता है, इच्छा चाहती है तो आप फूल माला और तिलक कर सकते हैं माता रानी को। अगर आपके पास माता रानी का विग्रह है तो आप माता रानी को तिलक कर सकते हैं, फूल माला अर्पण कर सकते हैं माता रानी को, धूप दिखा सकते हैं माता रानी को। हम तो सिर्फ आपको जोत जलाने के लिए बोल रहे हैं, प्रार्थना करते हुए माता रानी से जोत जला देना बस, बाकी इसमें कोई भी नियम पालन करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है ना? आपका कार्य सिद्ध होगा हंड्रेड परसेंट। सिर्फ इतना सा करने पे अगर आप रेगुलर तीस दिन करते रहते हैं रेगुलर, तो इतना सा करने पे माता रानी आपके आसपास घूमने लग जाएगी और आपके पास आसपास का माहौल ऐसा बना देगी सकारात्मक कि आपको आना ही पड़ेगा। तीस दिन के अंदर अंदर ही माता रानी का बुलावा आपके पास आ जाएगा। बेशक आप तीस दिन के बाद जाओ, लेकिन माता रानी तीस दिन के अंदर अंदर ऐसा प्रबंध कर देगी आपके पास कि आपके पास अगर पैसों की कमी है, आपके पास अगर कोई भी बड़ी से बड़ी परेशानी है जिसके कारण आप माता वैष्णो देवी नहीं जा पा रहे, तो वो सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी और आपके रास्ते खुल जाएंगे माता वैष्णो देवी के पास जाने के। ठीक है ना? बहुत ज़्यादा गुप्त विधि है, कोई बताता नहीं है। कर्म है ये, विधि नहीं है। पता तो सबको है लेकिन कोई करता भी नहीं है ये। अगर करते हैं तो किसी और कर्म के लिए करते हैं, किसी और इच्छा के लिए करते हैं। लेकिन आज जो प्रश्न पूछा किसी ने, बहुत ही दिल छूने वाला प्रश्न पूछा, जिसके कारण ये जो पूजा विधि है ये सकारात्मक तरीके से अच्छी दिशा में चले और आपको माता वैष्णो देवी के दर्शन हो। आपको सिर्फ ये प्रार्थना करनी है और प्रार्थना प्रार्थना में ही माता रानी का दिल छू लोगे आप। माता रानी आपको बुला लेगी अपने चरणों में। ठीक है ना? ये विधि करके हमने लाभ पाया है खुद ने, आप भी लाभ पाइए। मैं माता वैष्णो देवी और महाकाली माता से, माता सरस्वती से, माता लक्ष्मी से, भैरव बाबा से प्रार्थना करूंगा कि आपको इस पूजा विधि में, इस उपाय में सफलता का आशीर्वाद दे और आपको तुरंत ही माता रानी का बुलावा आए। मिलते हैं अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाली, जय महाकाली।